नमस्कार बहुत-बहुत स्वागत है आपका ब्लॉग आउट मैं और मैं हूं आपके साथ श्परा आजका जो वीडियो है वह बहुत ही ज्यादा खास है आज के वीडियो में हम सिर्फ और सिर्फ बालों की ग्रोथ के बारे में बताएंगे जा दोस्तों बालों की हेर जो हेर होती है वो बहुत सारे लोगों को प्राफ़लम होती है कि ग्रोथ उतनी नहीं हो पाती है बाल बहुत ज़्यादा ज़ड़ते हैं मैं सबने बताती हूं लेकिन मैं कहीं पालों की shine को ले कर मिक सबस्amaan कि बताती हो मैं कि आपके बालों में shine रहें dandruff न रहें hair growth भी हो, बाल जड़े भी ना लेकिन आज की जो process में जो भी चीज़ें आपको बता रही हूँ basically क्या है कि आपके बाल मजबूत होंगे जड़ना कम होंगे और plus आपकी जो hair growth है वो बहुत ही जल्दी बढ़ेगी अगर आप इन मैसे कोई भी एक चीज़ को अपने routine में शामिल करते हैं और आप कोई भी एक चीज़ को लगादार follow करते हैं तो ये आपकी hair growth है उसको बढ़ाने में मदब करेगा तो अगर आपको भी ये problem आ रही है basically ये काफी common problem है ये girls और boys दोनों में रहती है आपने boys में भी एकसर देखा हुबा कि आज कल जो boys होते हैं उनके भी बाल काफी छोटी उमर से ही जड़ने लग जाते हैं शादी की एच तक के तो बाल ही खतम हो जाते हैं तो उन लोगों के लिए भी ये वीडियो है आप काफी आसान सी चीज़े हैं अगर आप इन्हें फॉलो करते हैं तो यह आपके बालों को मजबूत बनाएगा साथ ही सांद बालों का जड़ना रोखेगा और आपकी हेर ग्रोथे उसे दुगना कर देगा क्या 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 चीज़े हैं चलिए बिना देरी कि मैं बताती हूं फर्स्ट हो ग बालों की डाले और उसके बाद उससे अपने बालों में मसाज करें आप ऐसा करते हैं तो आपके जो बाल है वह बहुत ज्यादा मजबूत होते हैं साथ ही साथ अगर आपके बाल जड़ रहे हैं तो भी कम हो जाते हैं और आपके जो हेर ग्रोथे वह दुगनी तरह से होने बाल अगर आपका बहुत ज्यादा पतला फिर न therapist थोड़ा सा मोटा जरूर हो जाएगा। वैसे तो हर एक इनसान का टेक्स्चर अलग होता है। जिस तरह से मेरे बालों का टेक्स्चर भी बहुत ज्यादा पतला है। और यह बिल्कुल सही है अगर आप प्याज कर रस लगाते हैं तो यह आपके हेर ग्रोथ को दुगनी तेजी से बढ़ाता है आपको क्या करना है आपको यहां पर प्याज को पीस लेना है और उसका रस निकाल के उसको हफते भर के लिए एक स्प्रे बॉटल में रख लेना है और आपको रात की समय अक्षे से स्प्रे को अपने बालों में करकर अक्षे से मसाज करनी है और सुबह चाहे तो आपके बालों को धोली जिससे कि आपके जो बाल है वो मजभूत हुगे तो वह वाली प्रॉब्लम भी आपकी से सॉल्व हो जाएगी थर्ड चीज पर आते हैं तीसरी चीज है आवला आवला विटामिन सी का भंडार होता है और विटामिन सी आपके बालों के लिए आपके स्किन के लिए बहुत ज्याबा फायदे बंद होता है तो आप विटामिन सी को जरूर लें अपने रूटीन में शामिल कीजे हो सके तो आ एक चम्मच रोज अपनी डाइट में शामिल कीजिए यह आपके बालों की ग्रोथ को बढ़ाएगा साथी साथ आपके स्किन को भी खुबसूरत बनाएगा अब आ जाते हैं फोर्ट चीज की और फोर्ट चीज क्या है मेथी दाना मेथी दाना भी आपके हेर ग्रोथ में दिन तोगनी और राद चौगनी वाली तरक्की करवाता है यह बात इस पर सटिक बैठती है कि अगर आप मेथी दाने का प्रयोग करते हैं तो आपकी जो हेर फॉल हो रहा हो वो पहले तो उसको रोकता है और फिर आपके हेर ग्रोथ में भी काफी ज्यादा मदद करता है इसके ल में अच्छे से मालिश करें उस पेस्ट से और उसके बाद आदी गंटे के बाद आप सर दो लेजिए ऐसा करने पर आपके जो बाल है जड़ना तुरंत ही बंद हो जाएंगे अगर आप जैसे कि मैंने बताया है हफते में तीन बार आपको यह प्रोसेस करना है और आपके ब नारियल का दूद जी हां दोस्तों नारियल का दूद जो होता है वो बालों के लिए साथ साथ स्किन के लिए बहुत ज्यादा बेनिफीशल होता है आप अगर नारियल का दूद आपको मिल सके तो ले लीजिए और नहीं तो आप कच्छा नारियल लीजिए और उसको पीस ल उससे अपने बालों में मसाज कीजिए ये भी आपकी बालों में रीग्रोथ करता है साथ ही साथ ये तो दो मुहें बालों की प्रॉबलम भी दूर करता है साथ ही साथ आपके बाल जो जड़ से कमजोर हो रहे हैं उनको मजबूती देता है और आपके बालों में एक बहुत लाता है यह हो गया पांच वांच वानुस्का अब आजे हैं चटे छटाव नुस्का क्या है जहां आपके घर में अठ़ा हुआ जी हम आरफे में लगाने से आपका फ़ेस दंगता हुआ दिखाई देता है लेकिन जल्दी आपकी हैर लोग 말고 में भरपूर मात्रा directive जाता है कि एक बालो लें आपको एक पायाया प्हाया जाता है इसको पर रस निकाल लेडिंगीए और भी में पीसके कर रस निकाल ले हैं उससे अपने बालों में अच्छे से मसाज करने हैं यह भी काफी असरदार होता है हफते में दो बार कीजिए आपकी हेर ग्रोफ बहुत जल्दी बढ़ने लगेगी अब आज आते हैं सेवंध नुस्के की और अगर आपको बहुत ज्यादा है बहुत ज्यादा मतलब आप परेशान हो चुके हैं कि इतने मेरे हैर फॉल हो रहे हैं और मुझे लगता है कि मैं गंजी हो जाओंगी अमें गंजा हो जाओंगा तो आपको बहुत असरदार नुसका बतारी है बहुत जल्दी काम करता है आपको क्या लेना है पकी हुई सांसन उसका है बहुत असरदारे आपके बालों में तुरंत हैर फॉल इससे रुख जाएगा साथी सांसन ग्रोथ भी बालों की होने लग जाएगी अब नाश्पति को लीजिए और उसे जैतून के तेल के लिख लीजिए जैतून के तेल के साथ आपको मिक्स करने इसका पे क्या करना है आपको तिली का तेल अगर मिले तो तिली का तेल आपको इस्तमाल करना है हलका सा कुनकुना करना है और उससे अपने बालों में मसाज करनी है यह आपके बालों को लेंथ देता है मतलब आप बाल आपके घने भी होंगे साथी साथ आपके बाल लंबे भी होंगे काफी चोटी-चोटी सी ट्रिक है, अगर आप अपनाते हैं, तो आपको कोई भी ट्रीटमेंट की जरुवत नहीं पड़ेगी, नैचरल आपके बाल लंबे होंगे, काले होंगे, घने होंगे, और बालों का जढ़ना भी रुख जाएगा, अगर आप ये सारी ट्रिक्स को अप वीडियो अच्छा लगे, तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही जाथ चानल पढ़ना हैं, तो चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल बटन को ज़रूर दबाएं, जिससे की वीडियो की नोटिपिकेशन मिलती रहें, फिलाल के लिए इतना ही मुझे तीचे जागत नमस्कार